हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel A to Z medicine में। तो आज आप बात करने वाले हैं aceclofenac and paracetamol suspensions के बारे में। क्या इसके यूज होने वाले हैं, क्या इसकी डोज होती है और क्या क्या इससे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक, ताकि aceclofenac and paracetamol suspension की फुल जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सिरप दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। जो इसमें aceclofenac है वो non steroidal anti inflammatory drug है, जो दर्द और सूजन को ठीक करने के काम में आता है। और जो इसमें paracetamol है वो एक एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक दवा है, जो बुखार और छोटे मोटे दर्द को ठीक करने के काम में आता है। बात कर लेते हैं मार्केट में हम किन पॉपुलर brand name से आसानी से इसको ख़रीद सकते हैं। Aceclofast P syrup, Nimucet AF syrup, Aceclokas P syrup, इन आदि पॉपुलर brand name से ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। होता है एरिया के हिसाब से इसका brand name चेंज हो, लेकिन ये अपने जेनरिक नाम aceclofenac and paracetamol suspension से कहीं पर भी मिल जाएगा। तो जानते हैं ये सिरप काम कैसे करता है। तो जैसे दर्द, बुखार और सूजन के लिए जो जिम्मेदार केमिकल मैसेंजर होता है, ये उसको ब्लॉक करके ठीक करने का काम करता है। तो अब बात करते हैं इसके यूज़ के बारे में, कहाँ कहाँ इसको यूज़ किया जाता है। तो ये बेसिकली बच्चों के यूज में आने वाली दवाई है, जो बच्चों को कहीं पे भी दर्द होता हो, जैसे bone pain, joint pain, muscles pain या बैक पेन या हेडेक की समस्या हो, तो उसमें इसका उपयोग किया जाता है। बात करें ओवरऑल किसी भी प्रकार का दर्द हो बच्चों को, तो उसमें ये सिरप दिया जाता है। और यदि बच्चों को फीवर है तो फीवर में भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है। तो बात करते हैं इसकी क्या डोज दी जाती है। जो इसकी नॉर्मल डोज होती है वो पंद्रह एम जी प्रति के जी के हिसाब से होती है। तो जैसे कोई दस किलो का बच्चा है उसको डेढ़ सौ एम जी एक टाइम में डोज दी जाती है। तो जो इसका कंटेन होता है वो aceclofenac पचास एम जी और paracetamol एक सौ पच्चीस एम जी प्रति फाइव एम एल में होता है। तो जैसे ये एक सौ पचहत्तर एम जी प्रति फाइव एम एल हो जाता है, तो उस हिसाब से फाइव एम एल या फाइव एम एल से थोड़ा कम दस किलो के बच्चे को आसानी से दे सकते हैं। तो बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की, क्या क्या इससे साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे इसको लेने के बाद बच्चों को वोमिटिंग आ सकती है, पेट में दर्द हो सकता है, नोजिया की दिक्कत हो सकती है, दस्त की समस्या देखने को मिल सकती है। और यदि ऐसी कोई दिक्कत है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और ये दवाई भविष्य में ना ले। बात करते हैं क्या क्या सावधानी इस दवाई को देते समय रखनी चाहिए। जब भी हम कभी ये दवाई देते हैं तो हमको बिना डॉक्टर की सलाह के ये दवाई बच्चे को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि दवाई के बुरे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। इस वजह से बिना डॉक्टर की सलाह के कभी भी कोई मेडिसिन ना ले। और इसका ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी ये ओवरडोज ना हो, बच्चे को मात्रा के हिसाब से ज़्यादा ना दे। तो ये थे overall full information aceclofenac and paracetamol suspension के बारे में। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.